नमस्कार, महाभाग्य देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज एक बड़े रहस्यमयी और बड़े रोचक विषय पर बात करेंगे। आज बात करेंगे पूर्व जन्म पर। बहुत सारे लोगों का ऐसा कहना है कि पूर्व जन्म कुछ नहीं होता और बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि पूर्व जन्म जरूर होता है और पूर्व जन्मों का प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता रहता है। तो आखिर पूर्व जन्म का ये पूरा मामला क्या है, इसका रहस्य क्या है, आज इसको समझाने का प्रयास करेंगे। आज महाभाग्य में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। तो बात होगी आज पूर्व जन्म के बारे में, पूर्व जन्म के कनेक्शन के बारे में और पूर्व जन्म के रहस्य के बारे में। लेकिन सबसे पहले आज का मंत्र। आज का मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अगर कुंडली में बुध की स्थिति ठीक ना हो या बुध से संबंधित समस्या आपको परेशान कर रही हो तो यह मंत्र बड़ा कारगर होता है, बहुत शक्तिशाली होता है। तुलसी की माला से या चंदन की माला से नियमित रूप से इस मंत्र का जप करने से बुध संबंधी समस्या दूर हो जाती है। या आप पीपल के पौधे में जल डालते हैं जब, या पीपल के वृक्ष में जल डालते हैं जब, तब आपको कहना चाहिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ऐसा कह करके पीपल के वृक्ष में जल डालने से, पीपल के वृक्ष की देखभाल करने से संतान से जुड़ी हुई तमाम समस्याएं आपकी दूर हो जाती हैं। अपने विषय पर आते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि क्या वाकई में पूर्व जन्म होता है या केवल भ्रम है, मन का वहम है, ऐसा कुछ नहीं होता, या वाकई में होता है, क्या मामला है ये? देखिए, पूर्व जन्म के आधार पर इस जन्म में हम अलग-अलग परिस्थितियों में जन्म लेते हैं। कोई राजा के घर में पैदा होता है, कोई फकीर के घर में पैदा होता है, किसी को जन्म से ही सब कुछ मिल जाता है और कोई जन्म लेता है अत्यंत विपन्नता में, अत्यंत कठिन स्थितियों में। यह डिसीजन आपका पहले जन्म के आधार पर ही होता है कि आप जन्म किन और कैसी स्थितियों में लेंगे। जाने अनजाने तमाम तरह के गुण हमारे अंदर आते हैं। बचपन से ही गाना गाने का शौक हो जाता है, बचपन से ही साधना करने का शौक हो जाता है। ये जो पूर्व जन्म के गुण हैं वो हमारे अंदर बिना किसी प्रयास के आ जाते हैं। बिना प्रयास के भी व्यक्ति जीवन में बहुत आगे जाता है। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जीवन में कोई परिश्रम नहीं किया, कोई मेहनत नहीं की, बावजूद उसके जिंदगी में आगे बढ़ गए, या बहुत प्रयास किया, बहुत परिश्रम किया, लेकिन जीवन में बिल्कुल नीचे चले गए।
इसके पीछे का जो साइंस है ना, वो पूर्व जन्म का ही तो है। वहां के कर्म इस जन्म पर आपके जीवन पर असर डालते हैं। अगर हम भगवत गीता की बात करें या अनुभवों की बात करें तो निश्चित रूप से पूर्व जन्म होता ही है और इसको किसी आधार पर नकारा नहीं जा सकता। पूर्व जन्म जरूर होता है और ऐसा नहीं है कि हम उसको प्रूव नहीं कर पा रहे हैं तो वो होता नहीं है। प्रूव तो हम आत्मा को भी नहीं कर पाते हैं, विज्ञान तो आत्मा को भी प्रूव नहीं कर पाता है। इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि आत्मा नहीं होती है। हम उसके प्रयास में लगे हुए हैं, हम अध्ययन कर रहे हैं, चीजों को समझ रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि पूर्व जन्म क्या होता है। अभी उस पर रिसर्च जारी है, लेकिन पूर्व जन्म हमारे शास्त्रों के हिसाब से और हमारी परंपराओं के हिसाब से जरूर होता है, उसको आप निग्लेक्ट नहीं कर सकते। आप केवल ये नहीं कह सकते कि पूर्व जन्म एक भ्रम है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि पूर्व जन्म का सिद्धांत क्या है और ये हमारे जीवन में कार्य कैसे करता है। पूर्व जन्म का क्या कनेक्शन है हमारे इस जन्म से और किस सिद्धांत पे पूर्व जन्म इस जन्म में आता है, वो समझने की आवश्यकता है। देखिए, पूर्व जन्म का जो सिद्धांत है वो क्रिया प्रतिक्रिया के नियम पर कार्य करता है, एक्शन एंड रिएक्शन के प्रिंसिपल पर। कैसे? जो कर्म आपने किया उसका फल आपको भुगतना पड़ेगा, यह क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है। मानव का जीवन और उसकी चेतना क्रमशः उन्नति करती है और अवनति करती है। यानी मानव का जीवन हो सकता है कि पिछले जन्म की तुलना में इस जन्म में ऊंचाई तक जा रहा है या इस जन्म में और नीचे जा रहा है। वो हमारे अपने कर्म ही होते हैं जो हमें ऊंचाई पर और नीचे की तरफ ले आते हैं। इसी क्रम में उसके द्वारा तमाम कार्य किए जाते हैं या उन्हें करने का प्रयास किया जाता है। अपने जन्मों में, अपने जीवन में हम बहुत सारे कर्म करते हैं या अपने कर्मों को करने का प्रयास भी करते हैं। हो सकता है काम ना करें लेकिन एफर्ट करते हैं। इन किए गए कर्मों का या सोचे गए कामों का फल भोगना पड़ता है और अगर आपने उसका फल नहीं भोगा तो जब तक उसका फल भोगना बाकी है आपको पुनः जन्म लेना पड़ेगा। यानी जो कर्म आपने किया है उस कर्म का फल आपको भुगतना पड़ेगा। अच्छा किया है तो अच्छा फल और बुरा किया है तो बुरा फल आपको भुगतना पड़ेगा। कर्म मान लिया पिछले जन्म में कर लिया, उसका फल नहीं भुगत पाए तो इस जन्म में आपको उसका फल भुगतने के लिए जन्म लेना पड़ेगा, क्योंकि एक्शन के अगेंस्ट में रिएक्शन जरूर होगा।
प्रकृति में किए गए या सोचे गए हर कार्य की प्रतिक्रिया होती है। आप कोई भी काम करें, आप ऐसा बिल्कुल नहीं कह सकते कि मैं कोई काम करूंगा और उसका रिजल्ट नहीं होगा। होगा जरूर, देर या सवेर। अब चूंकि हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, हर कर्म की एक प्रतिक्रिया होती है, इसीलिए पुनर्जन्म भी जरूर होता है। और हमारे पूर्व जन्म के जो कर्म हैं, हमारे पूर्व जन्म की जो आदतें हैं, स्वभाव है, संस्कार है, वो पूरी तरह से छाया की तरह इस जन्म में व्यक्ति के साथ लगे रहते हैं। जो गुण या अवगुण आपने पूर्व जन्म में बनाए हैं, वो इस जन्म में आपके ऊपर, आपकी पर्सनैलिटी पर, आपके व्यक्तित्व पर दिखाई देंगे। कुंडली में दूसरा, तीसरा और आठवां, या कुंडली के ऊपर का जो इलाका है वो और जो नीचे का इलाका है वो, ये पूर्व जन्म से संबंध रखता है। राहु और केतु जो ज्योतिष के दो रहस्यमयी ग्रह माने जाते हैं, ये शुद्ध रूप से पूर्व जन्म से संबंध रखते हैं। अगर राहु और केतु का विराट अध्ययन किया जाए, इनको समझने की कोशिश की जाए, तो आपके पूर्व जन्म के रहस्य खुल जाएंगे। आप पूर्व जन्म में क्या थे, क्या नहीं थे, उसका एक इशारा मिल सकता है अगर राहु और केतु को गंभीरता से समझा जाए तो। शनि ये बताता है कि पूर्व जन्म के संस्कार अशुभ थे और बृहस्पति ये बताता है कि पूर्व जन्म के संस्कार शुभ थे। यानी शनि और बृहस्पति की भी इसमें बड़ी भूमिका होती है आपके पूर्व जन्म के संस्कारों को बताने में। आपके जन्म की स्थिति क्या है और क्यों है, इसका निर्धारण करता है चंद्रमा। यानी आप जब जन्म लेंगे या जब जन्म लिए होंगे, कैसी स्थिति रही होगी आपके आसपास की या आपके परिवार की या आपके जीवन की, वो चंद्रमा बता देता है। पहले के प्राचीन विद्वान ये भी बता देते थे कि कमरे में दीपक जल रहा था कि नहीं, कमरे में कितने लोग मौजूद थे जब आपका जन्म हुआ, यह भी जाना जा सकता है अगर चंद्रमा को समझा जाए तो। और आपकी कुंडली का जो प्रधान तत्व है, आकाश है, अग्नि है, जल है, वायु है, हवा है, ये तमाम जो तत्व होते हैं ये बताते हैं कि आप कैसे संस्कारों से नियंत्रित होते हैं। यानी आप जिन संस्कारों को लेकर जन्म ले रहे हैं वो संस्कार कैसे हैं भाई, अच्छे हैं, बुरे हैं, गड़बड़ हैं, वो संस्कार कैसे हैं, इसका निर्धारण निश्चित रूप से आपकी कुंडली के चंद्रमा के माध्यम से और आपकी कुंडली के तत्वों के माध्यम से किया जा सकता है।
अब एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पैदा होता है जो अक्सर लोग पूछते भी हैं ज्योतिषियों से कि हम पूर्व जन्म में क्या थे, इसे कैसे जान सकते हैं, कैसे समझें कि हम पूर्व जन्म में क्या थे। भाई देखिए, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कैसे समझें कि हम पूर्व जन्म में क्या थे। पहली बात, ये एक अनुमान है, गारंटी कभी नहीं है। गारंटी तभी होगी जब ध्यान से देखा जाए, अदरवाइज ये एक अनुमान है। और किसी व्यक्ति के पूर्व जन्म को जानने के लिए लगातार उसके लक्षणों पर ध्यान देना होगा। एक बात तो निश्चित समझिए कि सामान्यतः व्यक्ति घूम फिरकर अपने परिवार में ही जन्म लेता है, क्योंकि मरते समय जो हमारे मन में विचार होता है ना, वही अगले जन्म का कारण बनता है। कहता है शास्त्र, अंते मति सा गति, यानी अंत समय में जो बुद्धि होती है वही आपकी गति होती है। तो मरते समय बीवी का, बच्चों का, परिवार का ध्यान रहता है, पति का ध्यान रहता है, तो मरने के बाद भी उसी परिवार में आ जाते हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपकी जो मूल आदतें हैं, जो मेन टेंडेंसी है, वो वैसी की वैसी ही रहती है। लेकिन जब किसी भावना या इच्छा को मन में लेकर के किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसी भावना या इच्छा को पूरा करने के लिए उसका जन्म होता है। जैसे मान लिया कि बड़ी इच्छा थी कि भाई इस गाना गाते, बहुत बढ़िया संगीत सीखते, बड़े भारी संगीतकार होते, जीवन में यही सोचते रहे, तो मरते समय भी ये भाव मन में रहेगा। और अगला जन्म जो आप लेंगे वो ऐसी जगह पर लेंगे जहां पर आप एक बड़े संगीतकार, बड़े संगीतज्ञ, बड़े गायक बन सकें। तब परिवार की सीमा लागू नहीं होती। ऐसी दशा में परिवार के बाहर भी आपका जन्म हो सकता है। यानी जो आपके दिमाग में अंत समय में जिस तरह के विचार प्रभावशाली होते हैं, उसी आधार पर आपका अगला जन्म होता है। कोई विशेष तरह का गुण है, अवगुण है, आदत है, बीमारी है या निशान है, चिन्ह है, जो बिना किसी कारण से व्यक्ति के अंदर आ जाता है, ये व्यक्ति के पूर्व जन्म से संबंध रखता है। जैसे आपने देखा होगा बड़े सारे छोटे बच्चे हैं, तीन साल की उम्र में क्या गाना गाते हैं, बहुत अच्छा। क्यों गाते हैं? क्योंकि पूर्व जन्म में वो गाते थे और वो गुण इस जन्म में चला आया। तीन साल चार साल का बच्चा है, गीता पे प्रवचन दे रहा है, एक से एक प्रवचन दे रहा है। क्यों? क्योंकि पूर्व जन्म में उसने गीता पढ़ी थी, प्रवचन दिए थे, वो यहां चला आया। छोटा बच्चा पैदा हुआ, लीवर फेल हो गया उसका। बच्चे ने कुछ नहीं किया, लीवर फेल है। क्यों? क्योंकि पूर्व जन्म में उसने अल्कोहल बहुत लिया था, लीवर खराब हो चुका था और वो इस जन्म में शिफ्ट हो गया। यानी आपके अंदर जो गुण, अवगुण, अच्छाई या बुराई बिना किसी प्रयास के आ जाए, वो आपके पूर्व जन्म की वजह से आपके जीवन में आती है।
ईश्वर के विशेष स्वरूप के प्रति जो आपकी आस्था है, ये भी आपके पूर्व जन्म के बारे में बताती है। जैसे आप भगवान शिव के बड़े भक्त हैं, बहुत भक्त हैं, बचपन से ही शिव ही शिव जपते हैं। क्यों? क्योंकि पूर्व जन्मों में भी आपने शिव की ही पूजा की है, तो वो संस्कार इस जन्म में भी चला आया। बहुत सारे लोग जन्मों में आप देखें कि बचपन से ही गायत्री की साधना कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि पूर्व जन्म में भी गायत्री की साधना की है, वो एज it is वहां से यहां उठ के शिफ्ट हो जाता है। तो ईश्वर के स्वरूप के प्रति जो हमारा आकर्षण है, शिव के प्रति है, कृष्ण के प्रति है, श्री राम के प्रति है, ये आकर्षण हमारा पूर्व जन्म की वजह से होता है। हम समझ नहीं पाते कि क्यों हमें शिव अच्छे लगते हैं, क्यों हमें शिव की पूजा करने का मन होता है। वो इसीलिए होता है क्योंकि पूर्व जन्मों में भी आपने शिव की ही पूजा की है, इस जन्म में भी वो टेंडेंसी जारी है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि पूर्व जन्म के जो कर्म होते हैं वो इस जीवन में लगातार बाधा देते हैं। इस जन्म में हम अच्छे कर्म कर रहे हैं, ईमानदारी से चलने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन जीवन में कदम कदम पर बाधा आ रही है, बिना कारण के हम परेशान हो रहे हैं। क्या ऐसा करें कि पूर्व जन्म के कर्मों की छाया इस जन्म पर ना पड़े, या पड़े तो हमें बहुत दिक्कत जीवन में ना हो? क्या करें? पहली बात, भगवान शिव की पूजा जरूर करें, क्योंकि शिव ही एकमात्र देवता हैं जो हर समय की परिधि से ऊपर हैं, हर जन्म की देश, काल और पात्र की सीमा से ज्यादा हैं। तो भगवान शिव की पूजा करने से निश्चित रूप से पूर्व जन्म के दुष्प्रभाव इस जन्म पर नहीं आते। और उसके लिए आपको शिव मंत्र का जप करना चाहिए, नमः शिवाय का। जितना आप जप करें उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। एकादशी और पूर्णिमा का उपवास रखें, क्योंकि ये उपवास रखने से आपका मन शुद्ध होगा, और जब मन आपका शुद्ध होगा तो निश्चित रूप से आप बेहतर मन से प्रार्थना कर पाएंगे। श्रीमद् भागवत का पाठ करने से भी जन्मों के बंधन से मुक्ति मिलती है। कभी श्रीमद् भागवत की कथा आपको सुनाएंगे और बताएंगे कि कैसे मिलती है, लेकिन ये जाने रहिए कि श्रीमद् भागवत भगवान कृष्ण की लीलाओं से भरा हुआ है, और श्रीमद् भागवत का पाठ करने से निश्चित निश्चित रूप से अगर आप प्रेम से पाठ करते हैं तो पूर्व जन्म के बंधनों से मुक्ति मिलती है। शनिवार के दिन किसी भूखे व्यक्ति को अन्न का दान करें, भोजन कराएं। ऐसा करने से भी कर्मों का भोग कम होता है।
अपने कर्मों और विचारों को ईश्वर को समर्पित करें। कृष्ण गीता में कहते हैं, यत करोषि यदस्नाशी यत जुहोषि ददासि यस यत तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम। अर्थात हे कौन्तेय, हे अर्जुन, तू जो करता है, जो सोचता है, जो विचार करता है, वो सब कुछ मुझे अर्पण करता चल, ताकि कर्म के बंधन से मुक्त हो जा। तो कर्म के बंधन से मुक्त होने का रास्ता यही है कि एक गिलास पानी पी रहे हैं तो भी भगवान की कृपा है, सो रहे हैं तो भी भगवान को समर्पण है, भोजन कर रहे हैं तो भी भगवान को समर्पण है। जब समर्पण करके आप कोई कार्य करेंगे तो कर्म बंधन से मुक्त हो जाएंगे।